दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताया था कि अगर भारत को मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के बाद कोई हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का आवश्यकता होता है तो ये आवश्यकता कैसे पूरा किया जा सकता है। फिलहाल दोस्तों, अगर देखा जाए तो दुनिया में ऐसा कोई नया एयरक्राफ्ट नहीं है जिसे भारत एक हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के रूप में अपने बेड़े के लिए खरीद सके। पर अगर indian air force के सबसे हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट मतलब C-17 globemaster 3 को देखा जाए तो ये एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो अभी भी अगर भारत की तरफ से बड़े मात्रा में खरीदा जाता है तो ये indian air force के केवल मात्र पुराने हो चुके इल्यूजन 76 जैसे एयरक्राफ्टों को ही रिप्लेस नहीं कर सकता है, बल्कि उसके साथ साथ मॉडर्न जरूरतों को भी पूरा कर सकता है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि क्या फिर से ऐसा कोई संभावना है जिसके अंतर्गत भारत अमेरिका से C-17 globemaster 3 जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदने के साथ साथ इन एयरक्राफ्टों को भारत में प्रोड्यूस कर सकता है। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, indian air force के बेड़े को अगर देखा जाए तो indian air force के पास करीबन 11 operational C-17 globemaster 3 aircraft है। इनमें से 10 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ऑर्डर साल 2010 में दिया गया था और साल 2011 में अमेरिका के तरफ से इन एयरक्राफ्टों को भारत को बेचने को लेकर अनुमति दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक इन 10 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर भारत के द्वारा करीबन 4.1 बिलियन डॉलर खर्चा किया गया, जबकि इसमें 6 एडिशनल और एयरक्राफ्ट खरीदने का भी एक ऑप्शन था। हालांकि दोस्तों, कई सारे सोर्सेस की तरफ से बताया जाता है कि अमेरिका के द्वारा डील के दरमियान यह नहीं बताया गया था कि अमेरिका C-17 globemaster एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन लाइन को क्लोज करने जा रहा है, और अगर अमेरिका की तरफ से बताया जाता तो शायद भारत जल्द से जल्द ये 6 एयरक्राफ्टों को परचेज कर लेता। हालांकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के डील होने के बाद मतलब साल 2012-13 के दरमियान ये खबर आया कि शायद भारत द्वारा 6 एडिशनल नहीं बल्कि 5 additional Boeing C-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों को परचेज किया जाए, लेकिन उस दरमियान गवर्नमेंट के पास पैसा कम होने के कारण गवर्नमेंट की तरफ से इस प्लान को आगे बढ़ाने को लेकर अनुमति नहीं दिया गया। साल 2014 में गवर्नमेंट परिवर्तन हो गया और फिर से एक बार आशा जगा कि शायद भारत की तरफ से एडिशनल एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाए। पर दोस्तों, साल 2015 होते होते अमेरिका के द्वारा C-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन लाइन बंद कर देने को लेकर अनाउंसमेंट कर दिया गया। मतलब भारत के पास तब तक और एडिशनल एयरक्राफ्ट खरीदने को लेकर समय नहीं था। अब दोस्तों, साल 2015 में जब बोइंग के द्वारा इस प्रोडक्शन फैसिलिटी को बंद करने को लेकर बातों को कहा गया, तब भारत के इन एयरक्राफ्टों के अलावा बोइंग के पास ऑस्ट्रेलिया के 2 और कतर के 4 एयरक्राफ्टों का ऑर्डर था। मतलब दोस्तों, जल्द से जल्द अगर भारत के द्वारा एयरक्राफ्टों को लेकर ऑर्डर नहीं दिया जाता तो भारत के लिए एडिशनल एयरक्राफ्टों को खरीदने का संभावनाएं नहीं रहता। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि आखिरकार 5 एयरक्राफ्ट से नीचे घट के 3 एयरक्राफ्ट तक खरीदने को लेकर भारत की तरफ से इरादा बनाया गया था, लेकिन समय इतना कम बचा कि भारत को आखिरकार एक ही बचे हुए एयरक्राफ्ट को परचेस करना पड़ा, जिस कारण आज भारत के बेड़े में 11 C-17 globemaster 3 aircraft है। अब दोस्तों, एडिशनल एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर अगर इरादा बनाया गया था तो इसका दूसरा मतलब यह है कि भारत को ऐसे हैवी लिफ्ट एयरक्राफ्टों का एक रिक्वायरमेंट है। पर सवाल यह है कि अगर भारत हैवी लिफ्ट एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता भी है तो भारत के पास फिलहाल ऑप्शन बचा क्या है। एक ऑप्शन तो आप लोगों को मैं पहले ही बता चुका हूँ, जो कि इल्यूजन 470 एयरक्राफ्ट है जिसका संभावनाएं ना के बराबर है, जबकि दूसरा ऑप्शन बोइंग के ये C-17 globemaster 3 है। पर दोस्तों इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटी तो बंद हो चुका है, तो क्या कोई संभावनाएं है कि भारत के लिए फिर अमेरिका इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटी को शुरू करे? दोस्तों कुछ अन्य रिपोर्टों के मुताबिक भारत को करीबन 25 ऐसे और एयरक्राफ्टों का आवश्यकता है और भारत के द्वारा अगर बोइंग से 25 c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाता है तो इससे indian air force के बेड़े में करीब करीब 36 ऐसे एयरक्राफ्ट होता, जो कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि बोइंग के लिए तब इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटी को बरकरार रखना भी संभव हो पाता। अब दोस्तों बोइंग के ये जो एयरक्राफ्ट है इसे अगर देखा जाए तो ये करीब करीब 78 टन के कैपेबिलिटी वाला एयरक्राफ्ट है, जो कि आसानी से भारत के Arjun mark one A tank जो कि 68 टन का है उसे कैरी कर सकता है और आसानी से 40 टन वाले टी सेवेंटी टू और 43 टन वाले टी नाइनटी टैंकों को भी कैरी कर सकता है। दोस्तों बोइंग के एयरक्राफ्टों का बेनिफिट इल्यूजन 76 एयरक्राफ्टों के मुकाबले में काफी अधिक है। बोइंग एयरक्राफ्टों को लेकर बताया जाता है कि इसके सर्विसेबिलिटी 75 से 80 परसेंट तक है, जबकि इल्यूजन 76 के सर्विसेबिलिटी करीब करीब 50 परसेंट है। मतलब भारत के पास अगर 10 Boeing C seventeen Globemaster three aircraft है तो इसमें से करीब करीब 7 से 8 एयरक्राफ्ट हर समय अवेलेबल रहता है, जबकि अगर 10 इल्यूजन 76 जैसे एयरक्राफ्ट हुआ तो इनमें से केवल मात्र 5 एयरक्राफ्ट ही हर समय अवेलेबल रहेगा। अब बाकी बचा दूसरे ऑप्शन, तो दोस्तों दूसरे ऑप्शन के तहत भारत के पास फिलहाल ऐसा कोई भी एयरक्राफ्ट नहीं जो भारत के इन तीनों टैंकों में से कोई भी एक टैंक को एक जगह से दूसरा जगह ले जा सके। इसके बाद वाला next tactical airlifter A four hundred M केवल मात्र 37 टन का है, जबकि C one thirty J super Hercules जैसा एयरक्राफ्ट तो इससे भी कम पेलोड वाला एयरक्राफ्ट है। अब दोस्तों अगर देखा जाए तो इस तरीके के हैवी लिफ्ट एयरक्राफ्ट फिलहाल दुनिया में कोई भी देश नहीं बना रहा है और अगर किसी भी देश को ऐसे एयरक्राफ्टों का जरूरत है तो ये जरूरत तो फिलहाल पूरा करना संभव ही नहीं है। पर अगर फिर से किसी भी तरीके से बोइंग के C seventeen Globemaster three एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटीज को रीओपन किया जा सकता है तो एक संभावनाएं हैं कि दुनिया अपने जरूरतों को इन एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा कर सके। फिलहाल दोस्तों अमेरिका के बेड़े को अगर देखा जाए तो बेड़े में करीबन 222 C seventeen Globemaster three aircraft है, जिनमें से 158 एयरक्राफ्ट सर्विस में है और बाकी एयरक्राफ्टों को अमेरिका के द्वारा रिजर्व में रखा गया है। मतलब अगर नए एयरक्राफ्टों को नहीं भी बनाया जाता है तो शायद अमेरिका को किसी भी तरीके का मुश्किल ना हो। पर वहीं पे दोस्तों अमेरिका के अन्य एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो जो सी फाइव गैलेक्सी एयरक्राफ्ट है ये एक बहुत बड़ा एयरक्राफ्ट है और ये करीबन 125 टन को कैरी कर सकता है, लेकिन ये 1950 के दशक का एयरक्राफ्ट है। मतलब दोस्तों अगर अमेरिका को भी नए एयरक्राफ्टों का जरूरत पड़ेगा तो अमेरिका भी इसे फिलहाल तो किसी भी तरीके से पूरा नहीं कर सकता। पर अगर बोइंग के फैसिलिटी को फिर से रीओपन किया जाता है तो ये अमेरिका के भी पुराने एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने में मदद कर सकेगा। दोस्तों यहाँ पे बोइंग के C seventeen Globemaster three एयरक्राफ्टों के फैसिलिटी को रीओपन करना इतना आसान नहीं, क्योंकि बोइंग फैसिलिटी की तरफ से इसे तभी रीओपन किया जाएगा जब कंपनी को लगेगा कि बहुत बड़े अमाउंट में ऑर्डर है और इस ऑर्डर की वजह से रीओपन करने पे कंपनी को किसी भी तरीके का नुकसान नहीं होगा। हालांकि साल 2015 में अगर बोइंग कंपनी के तरफ से अपने फैसिलिटी को बंद कर दिया गया है तो ऑब्वियसली यहाँ पे कोई नए एयरक्राफ्टों का अवश्य प्रोडक्शन हो रहा है और ऐसे नए एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को रोक के फिर से इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को शुरू करना बोइंग कंपनी के लिए चैलेंजिंग होगा। पर अगर दोस्तों कोई दूसरा पार्टनर अगर बोइंग के इन फैसिलिटी को अपने बलबूते पे ओपन करना चाहता है तो ये बोइंग कंपनी के लिए भी फायदेमंद होगा, जबकि ये भारत के लिए भी फायदेमंद हो सकता है। लेकिन इसके लिए एक बहुत बड़े रिक्वायरमेंट का जरूरत है। अब दोस्तों रिक्वायरमेंट को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि करीबन डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर एयरक्राफ्टों का रिक्वायरमेंट है, जिनमें भारत अगर अपने छत्तीस एयरक्राफ्टों के जरूरतों को ही पूरा करता है तो भारत के द्वारा कम से कम पच्चीस और ऐसे एयरक्राफ्टों को परचेज करना पड़ेगा। और indian air force के बेड़े में जो इल्यूजन सेवेंटी सिक्स जैसे प्लेटफॉर्म है, अगर इसे भी रिप्लेस किया जाता है तब भी भारत को और दो डजन के आसपास ऐसे एयरक्राफ्टों को परचेस करना पड़ेगा। कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अमेरिका को भी करीब करीब पचास के आसपास नए हैवी टैक्टिकल एयरलिफ्टर एयरक्राफ्टों का जरूरत है। और इसके अलावा अमेरिका के जो एलाई देशों के द्वारा ऐसे c-17 globemaster जैसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जा रहा है, उन एयर देशों को भी अपने बेड़े के लिए अतिरिक्त एयरक्राफ्टों का जरूरत है। मतलब अगर भारत के द्वारा पचास और अमेरिका के द्वारा पचास एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाता है और अन्य देशों के द्वारा कुल मिला के पचास एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाता है तो ये जो डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर एयरक्राफ्टों का गोल है ये पूरा हो सकता है। और इन सभी चीजों को अगर एकत्रित करके एक नए प्लान बनाया जाता है और भारत के कंपनी जैसे कि टाटा एडवांस सिस्टम और एल एन टी जैसे कंपनी है, ये अगर बोइंग के साथ मिलकर इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटी को फिर से रीओपन करना चाहता है तो शायद एक संभावनाएं हैं। अब दोस्तों अमेरिकी कंपनी को अगर देखा जाए तो ऑलरेडी ये भारत के साथ मिलकर अपने एयरक्राफ्टों को बनाने को लेकर भी तैयार है। मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के टेंडर के अंतर्गत लॉकहीड मार्टिन की तरफ से भारत के सामने अपने c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा गया है। और दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट असल में मेक इन India प्रोजेक्ट है, मतलब इसके अंतर्गत अमेरिका को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ साथ अपने एयरक्राफ्टों को भारत में बनाना पड़ेगा। और ऐसे में अगर c-17 जैसे एयरक्राफ्टों को अमेरिका भारत में बनाने के लिए तैयार होता है तो शायद ग्लोबमास्टर 3 एयरक्राफ्ट जिसके प्रोडक्शन काफी पहले बंद कर दिया गया है उससे भी भारत में बनाने को लेकर अमेरिका को ज्यादा परेशानी ना हो। अब दोस्तों अमेरिका की तरफ से पहले भी कई सारे जगहों में बताया जा चुका है कि अमेरिका भारत के लगभग सभी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए तैयार है और भारत को चाइना के सामने एक मजबूत देश के रूप में बनाने के लिए हर तरीके के सपोर्ट करने के लिए तैयार है। मतलब दोस्तों सिनेरियो को देखते हुए लग रहा है कि अगर भारत की तरफ से एक बड़ा रिक्वायरमेंट रखा जाता है तो शायद अमेरिका भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के अंतर्गत c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों को भी फिर से प्रोड्यूस करने को लेकर अनुमति दे दे, जिससे कि एक तरफ भारत के रिक्वायरमेंट भी पूरा हो सकेगा और दूसरी तरफ अमेरिका को भी अपने अन्य एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को बंद करके फिर से c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को चालू नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा क्या नया रिक्वायरमेंट के तहत बोइंग c-17 globemaster एयरक्राफ्टों को परचेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज के वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।